हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे आपको आवेदन पत्र लिखना सीखना है। ओके, आई होप आपको आता होगा, बट आपको फिर से लिखना है। ओके, आपने सेकंड क्लास में भी शायद पढ़ा होगा एप्लीकेशन, छुट्टी के लिए आवेदन पत्र लिखना। ओके, आपके एग्ज़ाम आने वाले हैं तो आपको एग्ज़ाम में भी पूछा जाएगा, तो आपको ये एप्लीकेशन अच्छे से याद करनी है। ओके, उसके पहले हम एप्लीकेशन कैसे लिखते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। ओके स्टूडेंट्स, ओके, तो यहाँ पर हम सबसे पहले ऊपर लिख लेंगे आवेदन पत्र। ओके, हम किसी जैसे अपने चाहे तो प्रिंसिपल को या प्रधान अध्यापक जी को या फिर हम अपने क्लास टीचर, दोनों में से आपको क्वेश्चन में जो भी पूछा जाए आप उसका वहाँ पर नेम डाल सकते हैं। जैसे देखिए मैंने लिखा सेवा में श्रीमान प्रधानाचार्य प्रधान अध्यापक जी। ओके, यदि आपको क्वेश्चन में कक्षा शिक्षक या शिक्षिका के लिए पूछा जाता है तो आप यहाँ पर लिखेंगे सेवा में श्रीमान कक्षा शिक्षिका महोदय जी। ओके, आप ये लिख सकते हैं। नीचे स्कूल का नाम Rajusa high school Dindori. Okay, अब किस विषय में आप छुट्टी ले रहे हैं वो आपको यहाँ लिखना है। विषय में विषय दो दिन की छुट्टी हेतु आवेदन पत्र। ओके, फिर यहाँ लिखेंगे महोदय जी, या फिर आप यहाँ लिख सकते हैं सर या फिर मैम जिसको आप लिख रहे हैं। उसके बाद लिखेंगे हम यहाँ से सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय में तीसरी कक्षा का छात्र या छात्रा, यदि छात्र है तो आप छात्र लिखेंगे, छात्रा है तो छात्रा यहाँ पर लिखेंगे। ओके, मुझे कल रात से अचानक तेज बुखार आ जाने के कारण मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ, कृपया मुझे दो दिन की छुट्टी देने की कृपा करें। ओके, धन्यवाद। फिर यहाँ आप इसी साइड में यहाँ पर आपका आज्ञाकारी है ना, नाम, नीचे अपना नाम यहाँ पर लिखेंगे, कक्षा लिखेंगे और रोल नंबर आपको पता हो तो वो आप रोल नंबर भी यहाँ पर लिख सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, ओके, आपको ये एप्लीकेशन अच्छे से बनना चाहिए। ओके, आपको ये आना चाहिए, अच्छे से आप लिखेंगे। ओके, आप ट्राई कीजिएगा याद करके बिना देखे लिखने के लिए। ओके, अब इसके बाद हम पढ़ेंगे निबंध, गाय का निबंध हम पढ़ेंगे। ओके, आपको पता है ना गाय कैसी होती है, गाय को आपने देखा है, हमें उसी बारे में ही लिखना है। ओके, देखिए गाय का निबंध में फर्स्ट है गाय एक पालतू पशु है। सेकंड, यह कई रंगों की होती है जैसे काली, भूरी, सफेद आदि। आपने देखा है ना। यस, नेक्स्ट देखिए, इसके दो सींग और दो कान होते हैं। फोर्थ, इसके दो आंखें व चार पैर होते हैं। फिफ्थ है, गाय की एक नाक और एक लंबी पूंछ होती है। ओके, सिक्स नंबर है, गाय हरी घास खाती है और मीठा दूध देती है।
नेक्स्ट है, इसके दूध से कई प्रकार की मिठाइयाँ, दही, घी व पनीर आदि चीज़ें बनती हैं। ओके, एट नंबर है, गाय के गोबर से खाद व उपले, उपले मीन्स कंडे बनाए जाते हैं। नौ नंबर है, गाय की पूजा की जाती है। और टेन नंबर, गाय को हम गौ माता, गाय को हम गौ माता कहते हैं, है ना। गाय को हम पूजते हैं ना, गाय की हम पूजा करते हैं, गाय को हम गौ माता कहते हैं, है ना। ये गाय के बारे में एक निबंध था कि गाय कैसी होती है, है ना, वह पालतू पशु है, ये सब हमें इसमें लिखना है। हमने हम लिखा, वही क्या है, गाय के बारे में निबंध है। ओके स्टूडेंट, तो आपको ये अच्छे से याद करना है गाय का निबंध। ओके, और इसे बार-बार लिख कर देखिएगा। ओके, और चेक कीजिएगा लिखने के बाद, पहले अच्छे से याद कीजिएगा और उसके बाद बोल बोल कर आप लिखिएगा। ओके, ताकि आपको ये अच्छे से याद हो जाए। ओके स्टूडेंट्स, ओके, तो आप ये एप्लीकेशन और ये गाय का निबंध अपनी फेयर नोटबुक में आप इन्हें लिखेंगे अच्छे से। ओके स्टूडेंट्स, यस, सभी की फेयर नोटबुक में ये आवेदन पत्र, छुट्टी के लिए आवेदन पत्र और गाय का निबंध दोनों ही आपको लिखना है। ओके, दस लाइन ये निबंध है, आपको ये पूरी दस लाइन आपको अच्छे से लर्न करनी है। ओके, और आवेदन पत्र में भी आपको छुट्टी के लिए यदि दो दिन की छुट्टी के लिए आता है तो आप दो दिन लिखेंगे, तीन दिन की छुट्टी के लिए आता है तो तीन दिन लिखेंगे, और यदि यहाँ पर कक्षा शिक्षक के लिए आता है तो आप यहाँ पर इसकी जगह पर आप कक्षा शिक्षक भी लिख सकते हैं। ओके, ये आप याद रखिएगा, ये नहीं कि हमने जो कराया आप वही लिख दें, आप क्वेश्चन को पहले पढ़िएगा अच्छे से और उसमें क्या दिया गया है पहले आप उसे देखकर और फिर अपना लिखना स्टार्ट कीजिएगा। Okay students, okay, bye bye.